देखो इस तरफ मैंने bharteey ank लिखे हैं और इस तरफ गणितीय अंक लिखे हैं। तो देखो हमारा जो bharteey ank है वो देखो जीरो तो जीरो सब में एक जैसा ही लिखा जाता है। ये देखो हमारा एक है, bharteey ank में एक इस तरीके से लिखा जाता है और गणित तो आप जानते ही हो। तो bharteey ank में एक इस तरीके से लिखा जाता है और दो इस तरीके से लिखा जाता है और तीन इस तरीके से लिखा जाता है और चार को हम इस तरीके से लिखते हैं और पाँच को देखो दो तरीकों से लिखा जाता है, एक तो इस तरीके से और एक इस तरीके से। क्लियर। और हमारा छः जो है इस तरीके से लिखा जाता है, सात को हम इस तरीके से लिखते हैं और आठ को इस तरीके से लिखा जाता है और नौ को इस तरीके से लिखते हैं और दस को इस तरीके से लिखा जाता है। तो इस तरीके से ये हमारी bharteey ank हो गए और गणितीय अंक इस तरफ मैंने लिखे हैं, तो आप इससे समझ सकते हो।